हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। I hope कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ prathm yogatmak aaklan कक्षा आठ का विषय अपना गणित है, जो अभी आपका तीन नवंबर को होने वाला है। उससे रिलेटेड अपन prathm yogatmak aaklan के प्रश्नों के बारे में जानेंगे कि आपका पैटर्न कैसे रहेगा, आपके प्रश्न किस तरीके से आएंगे, आपको कैसे वो करने होंगे। तो सबसे पहले इस तरीके का आपको मिलेगा और इसमें आपको सबसे पहले यहाँ पे अपना नाम लिखना होगा, फिर आपको रोल नंबर लिखने होंगे और फिर अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आगे भी आपके लिए बहुत सारे RKSMBK से संबंधित जो पेपर हैं, इससे अलावा यानी इंग्लिश और हिंदी के भी आपको डाल दिए गए हैं, वो भी आप अच्छे से उनको देखें। शुरुआत करते हैं, बात करते हैं प्रश्नों की, यानी किस तरीके से अपने को इनको करना है। जैसे लिखा गया है तीन बट्टे चार गुणा एक बट्टे पाँच का पाँच कितना होगा, यानी आपको इनका मान बताना है। तो तीन को एक से गुणा करना है, तीन आ जाएगा, चार को पाँच से गुणा करना है, बीस आ जाएगा, तो तीन बट्टे बीस। तो अपना उत्तर देखो तीन बट्टे बीस ये रहा, तो अपना ब हो जाएगा आंसर। फिर है इस मानचित्र में बेंगलुरु और मैसूर के बीच का रास्ता दिखाया गया, यानी यहाँ से लेकर, यानी ये जो रास्ता दिखाया गया है मैसूर तक का है। इनमें कुछ जगहों के बीच की दूरी भी दिखाई गई है। मनोज बेंगलुरु से मैसूर जा रहा है, यानी मनोज है वो बेंगलुरु से चलकर, यानी यहाँ आना है उसको, मैसूर आना है। अभी वह चन्नापटना में है, अभी कहाँ है वह, अभी यहाँ पे खड़ा है वो चन्नापटना में। वह मैसूर से कितनी दूर है, यानी अब यहाँ से आपको यहाँ की दूरी बतानी है कि कितनी दूर है। तो देखो यानी बेंगलुरु से रामनगर की इक्यावन है, रामनगर से चन्नापटना की बारह किलोमीटर, लेकिन यह चन्नापटना में खड़ा है, चन्नापटना में खड़ा है। चन्नापटना से मंडावा की दूरी वो चौंतीस किलोमीटर है और उसके अलावा मांडवा से मैसूर की है अड़तालीस किलोमीटर। तो दोनों को आपको जोड़ देना है तो अपना उत्तर आ जाएगा यानी बयासी किलोमीटर, यानी इन दोनों को जोड़ेंगे तो उत्तर आ जाएगा बयासी। फिर है एक चतुर्भुज के तीन कोणों का माप तीस डिग्री, चालीस डिग्री, साठ डिग्री है, तो चौथे कोण का माप बताएं। तो तीनों को जोड़कर क्या करना है, तीन सौ साठ में से माइनस कर देना है। तो इनका मान आ रहा है एक सौ तीस, इनमें से माइनस करेंगे तो उत्तर आ जाएगा अपना दो सौ तीस डिग्री। अगला है निम्न में से रिक्त स्थान में क्या आएगा, तो देखो चार गुणा तीन, एक बट्टे तीन भाग एक बट्टे तीन है, तो एक बट्टे तीन भाग में है तो इसको गुणा में करेंगे तो संख्या ऐसे लिखी जाएगी, गुणा में करेंगे तो तीन बट्टे एक, तीन से तीन कट जाएगा, एक से एक कट गया तो बचा क्या चार। लेकिन ऐसा इसके अंदर उत्तर नहीं दिया हुआ है, यानी तीन दो एक दे रखा है, तो ये अपना गलत है। इसका उत्तर अगर चार होता तो अपना क्या होता, राइट होता। फिर है नीचे सुश्री टंडन के रसोई घर का फर्श दिखाया गया है, यानी ये रसोई घर का फर्श है, ये तो दिख रहा है आपको। इसमें बताना है कि फर्श का कितना हिस्सा डिजाइनदार टाइलों से ढका हुआ है। तो टोटल यानी इधर से आप काउंट करते हैं तो ये संख्या आती है आठ, फिर इधर से काउंट करते हैं तो भी आती है आठ, तो इसका मतलब हो गया यानी चौंसठ टाइलें लगी हुई है। अब चौंसठ टाइलों में यानी टोटल में ये भरा हुआ कितना है, जैसे ये इधर वाली, ये, ये, ये और ये जो टोटल है इनका आंकड़ा है बत्तीस, यानी बत्तीस है। तो इसमें से आपको यानी बत्तीस घटाएंगे तो इसका मतलब आधा तो खाली फर्श, आधा डिजाइन से भरा हुआ है, तो यानी एक बट्टे दो पार्ट, तो ये अपना उत्तर हो जाएगा ए।
फिर है निम्नलिखित में से न्यून कोण है। न्यून कोण का मतलब होता है नब्बे डिग्री के कोण से कम हो वो न्यून कोण होता है। जैसे ये देखो बासठ नब्बे से कम है तो इसका मतलब यही उत्तर है अपना। और जानकारी ले लेते हैं, ये नब्बे का है तो समकोण है, ये नब्बे से अधिक है तो अधिक कोण है, ये सीधी रेखा है तो सरल कोण है, तो इसका मतलब ए अपना उत्तर है। फिर है बासठ बटे उनासी और चौसठ बटे उनासी के बीच कितनी परिमेय संख्याएं आएगी, तो यानी जब बासठ इनके बीच की संख्याएं पूछी जाती है तो वो होती है अनंत संख्याएं, यानी अनंत आएगी। नेक्स्ट है निम्न प्रश्न का हल होगा, जैसे आठ बटे नौ भाग दो है तो आठ बटे नौ है, भाग है तो भाग को इसको गुणा में चेंज कर देते हैं, तो गुणा में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, यानी एक बटे दो हो जाएगा। अब इसको काट देंगे तो क्या आ जाएगा चार, तो चार बटे नौ ऐसा उत्तर है। ये देखो चार बटे नौ ये अपना उत्तर हो जाएगा। फिर नीचे दी गई तालिका को देखिए, यानी वस्तु मात्रा और मूल्य दे रखा है। चावल एक किलोग्राम का तीस रुपये है, दाल एक किलोग्राम के पच्चीस रुपये है, तो ये पूछ रहा है दो किलोग्राम चावल, तो दो किलोग्राम चावल के मतलब कितने हो गए साठ रुपये। तीन किलोग्राम दाल, तो तीन किलोग्राम दाल से गुणा कर दो कितने हो गए पिचहत्तर रुपये। पिचहत्तर और एक साठ को जोड़ दो कितना हो जाएगा एक सौ पैंतीस रुपये, तो अपना उत्तर हो जाएगा सौ। फिर है तरबूज को दो तिहाई भाग आठ बराबर बराबर आठ बच्चों में बराबर बराबर बांटना है, तो प्रत्येक बच्चे को तरबूज का कितना भाग मिलेगा, तो ये कह रहा है दो तिहाई, तो दो तिहाई कितना होता है दो तिहाई, और बराबर बराबर आठ बच्चों में बांटना है तो भाग आठ का देंगे, तो अब ऐसा उत्तर ए है, तो ये उत्तर अपना क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है पाँच सात दस का लस लघुत्तम समापवर्तक कितना होगा, यानी आपको पाँच सात और दस का लेना है तो पाँच सात और दस का लघुत्तम कितना आएगा, यानी सत्तर, ये अपना उत्तर हो जाएगा सत्तर। नेक्स्ट है नीचे दी गई संख्या P पर किस बिंदु को दर्शाता है, जैसे ये एक है ये दो है, एकदम बीचों बीच है तो क्या हो जाएगा एक सही एक बट्टे दो, तो ऐसा आंसर अपना द है एक सही एक बट्टे दो। अगला है सोलह और चौबीस का मैस है यानी महत्तम समावर्तक कितना होगा, तो सोलह और चौबीस का जब अपन महत्तम समावर्तक निकालते हैं इनकी जो सबसे बड़ी संख्या जो मैच खाती है वो इनका क्या होता है उत्तर होता है, तो ऐसा उत्तर आ जाएगा आठ। कैसे करेंगे, जैसे सोलह को दो चार आठ सोलह, इसी तरीके से अगर चौबीस का करते हैं तो चौबीस का आ जाएगा दो तीन चार आठ बारह और सोलह। अब देखो दोनों में मैच बड़ी संख्या कौन सी मैच खा रही है, एक तो आठ है यानी दोनों में आठ आठ है, तो इसका मतलब उत्तर हो जाएगा आठ। फिर है खाली स्थान दे रखा है पांच गुणा पांच और इधर देखा बराबर दस गुणा पिचहत्तर, तो दस गुणा पिचहत्तर का मतलब है सात सौ पचास। इधर देखो पाँच पाँच पच्चीस, पच्चीस को कौन सी संख्या से गुणा करें कि साढ़े सात सौ आ जाए, तो पच्चीस को अपन तीस से गुणा करेंगे तो साढ़े सात सौ आ जाएंगे। फिर है हल करें, पाँच सौ चौंसठ में बारह का भाग देना है तो पाँच सौ चौंसठ में बारह का भाग देंगे तो उत्तर आ जाएगा अपना सैंतालीस, तो ये द अपना उत्तर सही हो जाएगा। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये आपके लिए एक अभ्यास प्रैक्टिस पेपर था, यानी इसी तरीके का आपका RKSMBK का पेपर है, यानी जो होने वाला है वो आपको मिलेगा। Thank you.